फ्रेंड्स, History 360 की आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। देखिए, हम लोग NCERT की ज्योग्राफी की जो 12th स्टैंडर्ड की बुक है इसे पढ़ रहे हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने 3 चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है और आज हम लोग चैप्टर नंबर 4 देखने जा रहे हैं जिसका नाम है प्राथमिक क्रियाएं। तो आ, देखिए, सबसे पहले बात आती है कि आर्थिक क्रिया क्या है, क्योंकि जो प्राथमिक क्रिया है, द्वितीय क्रिया है, ये सब आर्थिक क्रिया के ही हिस्से हैं। तो आर्थिक क्रिया मतलब हो गया कोई भी आपकी ऐसी एक्टिविटी, आपकी कोई भी ऐसी गतिविधि जिससे कि इनकम होती है। जैसे कि मैं एक आपका, आपको पढ़ाने का कार्य कर रहा हूं और इससे मुझे कुछ इनकम होती है, तो ये क्या हो गई, एक आर्थिक गतिविधि हो गई। लेकिन देखिए, जो हमारी आर्थिक क्रियाएं हैं ये बहुत तरह की होती हैं। जैसे कि स्कूल हैं, हॉस्पिटल हैं, ये सर्विस देने का काम करते हैं। वहीं पर आपकी होंडा कंपनी हो गई तो वो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रही है। यानी कि बहुत सारी गतिविधियां अर्थव्यवस्था में होती हैं। तो इनको क्लासिफाई किया गया है अलग-अलग वर्गों में, जैसे कि प्राथमिक तरह की आर्थिक क्रिया, द्वितीयक तरह की आर्थिक क्रिया, तृतीयक तरह की और चतुर्थक तरह की आर्थिक क्रिया। तो चार भागों में इनको डिवाइड कर दिया गया। इसी में से हम लोग देखने जा रहे हैं आज कि अर्थव्यवस्था में कौन-कौन सी क्रियाएं होती हैं जिनको हम लोग प्राथमिक आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। अब इसका एक बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है कि वो सारी चीजें जो प्रकृति से सीधी तौर पे जुड़ी रहती हैं उनको प्राथमिक आर्थिक क्रियाएं कहेंगे। प्राथमिक क्रियाएं कौ-, आ, कौन सी हो गई? जो सीधे प्रकृति से जुड़ी हैं। जैसे आप लकड़ी का काम कर रहे हैं, मृदा में कृषि कर रहे हैं, नदी के पानी का प्रयोग कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें प्राथमिक क्रियाओं से जुड़ी हैं। उदाहरण देख लेते हैं, जैसे शिकार करना, भोजन संग्रह करना, जंगल में गए फल फूल इकट्ठे कर लिए, पशुचारण यानी पशुओं को चराना, मछली पकड़ना, वन से लकड़ी काटना, कृषि का काम करना। और याद रखिए, ये आ, कई सारे स्टूडेंट गलत कर देते हैं कि जो माइनिंग है, जो खनन है, ये भी प्राथमिक क्रिया है। माइनिंग मतलब जमीन के अंदर से कुछ मिनरल्स वगैरह को निकालना। तो अब देखिए, हम लोग जो अलग-अलग तरह की प्राथमिक क्रियाएं हैं इनको देखेंगे, जैसे शिकार करने से और फिर कृषि, और कृषि के भी जो अलग-अलग तरीके हैं, इन सभी चीजों को हम लोग देखेंगे। तो पहली आ जाती है आर्थिक क्रिया, आ, प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं में पहला भाग आ जाता है आखेट और भोजन संग्रह। देखिए, बहुत पहले अगर हम लोग चले जाएं, जब सभ्यताओं का विकास हो ही रहा है, तो मनुष्य क्या कर रहा था, या तो शिकार कर रहा था और या फिर दूसरा तरीका था कि जंगल में जो कुछ मिल गया उसको इकट्ठा कर लिया और उसको जो है, आ, फूड की जगह पे यूज कर लिया। अब देखिए, कहां पर मनुष्य शिकार करेगा, जहां पे बहुत ज्यादा शीतल, आ, जलवायु है या बहुत ज्यादा गर्म जलवायु है।
तो जब क्लाइमेट बहुत हार्श होगी तो आपको बहुत कम चीजें खाने पीने की मिलेंगी नेचर से, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, शिकार करने लगेंगे। तो जो बहुत शीतल जलवायु में रह रहे थे या जो बहुत ज्यादा गर्म जलवायु में मनुष्य रह रहे थे, उन्होंने शिकार के द्वारा जीवन यापन किया। अब देखिए क्या है, आ, कुछ लोग मछली पकड़ रहे थे। अब क्या है, तकनीक का विकास हो गया, तो अब जैसे मछली पकड़ने का काम है तो बहुत ही टेक्नोलॉजिकली उसमें आ, मशीनें आ गई हैं, बहुत बड़े पैमाने पे हो रहा है। अब ये भी हो गया है कि अवैध शिकार वगैरह की वजह से टाइगर खत्म होते जा रहे हैं, बहुत सारे जो जानवर हैं वो खत्म होते जा रहे हैं। लेकिन जो शुरुआती समय का मनुष्य था वो तीर भाले का यूज कर रहा था, तो इतना इन्वायरमेंट को खतरा नहीं था। तो शुरुआती समय का जो मनुष्य था कुल मिलाकर के वो शिकार के द्वारा अपना जीवन यापन कर रहा था। तो जो भोजन का संग्रह है, यानी कि जहां पर भोजन उपलब्ध है आसानी से वहां भोजन को इकट्ठा कर लेना, जमीन से उठा लेना, और आखेट करना, यानी कि आखेट का मतलब होता है शिकार करना, ये प्राचीनतम ज्ञात आर्थिक क्रियाएं हैं। और अगर आ जाए ये कैसी क्रियाएं हैं, तो प्राथमिक क्रियाएं हैं। विश्व के विभिन्न भागों में ये कार्य विभिन्न स्तरों पर विभिन्न रूपों में किया जाता है। यानी देखिए आज भी जो आखेट वगैरह है विश्व में अलग-अलग जगह पे हो रहा है, खासकर जहां पर जलवायु बहुत कठोर दशा पेश करती है मनुष्य के सामने, वहां पर आखेट होता है। और जो अधिकतर आज शिकार कर रहे हैं उसमें से अधिकतर वही आदिवासी समुदाय के लोग हैं। और ये लोग क्या करते हैं, पशुओं का और वनस्पति का संग्रह करते हैं अपने भोजन के लिए, वस्त्र के लिए और शरण के लिए। तो देखिए अब आखेट में क्या है, एक तो बहुत कम पूंजी चाहिए आपको, भाला चाहिए, अगर पुराने तरीके से करें तो भाला चाहिए है या तीर कमान चाहिए है, और बहुत ज़्यादा ज़्यादा कोई तकनीकी ज्ञान भी नहीं चाहिए होता है। अच्छा, आखेट में प्रॉब्लम क्या है, देखिए बहुत ज़्यादा सरप्लस नहीं होगा। आप शिकार करके लाए तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा आपके पास कुछ अवेलेबल होगा, यानी कि दिन के दिन उसी दिन आप खाएंगे और ख़त्म हो जाएगा। और इसके साथ ही प्रति व्यक्ति उत्पादकता भी कम होती है, ग्रुप में जाएंगे शिकार करेंगे तो सबको बहुत थोड़ा-थोड़ा मिल पाएगा। तो चाहे आखेट हो या फिर आ, जो भोजन संग्रहण हो, अगर आप भोजन संग्रह करेंगे उसमें भी यही बात आएगी, थोड़ा सा भोजन इकट्ठा कर पाएंगे जंगल से और इतना तो बिल्कुल नहीं इकट्ठा कर पाएंगे कि मार्केट में बेच पाएं। तो यानी कि दो चीजों की समस्या आती है इस प्रणाली में, अधिशेष यानी सरप्लस नहीं बचता है और प्रति व्यक्ति उत्पादकता भी कम रहती है। अब देखिए विश्व जो पूरा हमारा विश्व है, अगर हम लोग कहें कि वर्तमान समय में भोजन संग्रह का काम कहां कहां पे हो रहा है विश्व में, किन हिस्सों में, देखिए आखेट तो लगभग लगभग समाप्त हो गया। अब जो आपकी बात करें कि भोजन संग्रह, तो ये विश्व में कहां कहां पे हो रहा है। उच्च अक्षांश के क्षेत्र, जिसमें देखिए उत्तरी कनाडा, यहां देखिए एक नीचे मैप है, इसको देखते जाइए, उत्तरी कनाडा, इसके साथ ही उत्तरी यूरेशिया और दक्षिणी चिली, यहाँ पर यह काम हो रहा है। इसके साथ ही आपका जो अमेजन बेसिन है, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका है और जो आपका ऑस्ट्रेलिया है और इसके साथ ही दक्षिण पूर्वी एशिया का जो आंतरिक भाग है, इन सभी में आपको आज भी भोजन संग्रह होता दिखाई दे जाएगा। आधुनिक समय में भोजन संग्रह के कार्य का कुछ भागों में व्यापारीकरण भी हो गया, यानी विश्व में कहीं-कहीं इसका व्यापारीकरण भी हो गया है, यानी कि जो चीजें वन से इकट्ठी की जा रही हैं उनको मार्केट में बेचा जा रहा है। एक इसका एग्जाम्पल हो गया, जैसे छाल है तो इसका उपयोग कुनैन में, चमड़ा तैयार करने में, कार्क के लिए और भी बहुत सारी चीजों में होता है। तो कुल मिलाकर के आज बहुत से समुदाय हैं जो भोजन संग्रह करके, या कह लीजिए जो आ, वन उत्पाद हैं, वन उत्पाद ज्यादा सही शब्द होगा, बहुत से समुदाय वन उत्पादों का संग्रह करके उनको मार्केट में बेच भी पा रहे हैं, हालांकि ये बहुत ही लिमिटेड है। अब आ जाते हैं अगले पार्ट पे, जो है पशुचारण, यानी कि पशुओं को चराना। तो आखेट पर निर्भर रहने वाले समूह ने जब ये महसूस किया कि केवल आखे, आखेट आखेट मतलब केवल शिकार से जीवन का भरण पोषण नहीं किया जा सकता, मनुष्य ने ये आ, समझ लिया कि केवल शिकार करके जीवन नहीं चलेगा, तो इन्होंने सोचा क्यों ना पशुओं को पाला जाए। तो पशुपालन जो है एक व्यवसाय के रूप में सामने आया। अलग-अलग जलवायु दशाओं में रहने वाले लोग अपने हिसाब से, अब देखिए जो आपकी जलवायु है, जैसे भारत में गाय का पालन होता है, तो जैसी जलवायु है उसी हिसाब से लोग अलग-अलग पशुओं का पालन करते हैं। कहीं पर भेड़ का पालन होगा। भौगोलिक कारकों एवं तकनीकी विकास के आधार पर वर्तमान समय में पशुपालन दो तरह का है। देखिए, एक तो व्यवसाय निर्वहन, यानी कि एक तो हो गया अपनी जीविका, अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए पशुपालन करना, दो तरह का पशुपालन हो रहा है। एक तो अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए करना, दूसरा व्यापारिक स्तर पे करना। व्यापारिक स्तर पे बड़े-बड़े फॉर्म बना दिए, उसमें बहुत बड़ी संख्या में पशुओं का पालन हो रहा है। तो दोनों तरीके का पशुपालन इस समय विश्व में चल रहा है। और आ, आ, अब आपको बताने की जरूरत नहीं है कि पशुपालन भी एक प्राथमिक तरह की आर्थिक गतिविधि है, प्राथमिक क्रिया है। तो देखिए, ये हम लोग जो पशुचारक पशुपालक समाज को देख रहे हैं, इसी के अंतर्गत हम लोग चलवासी पशुचारण को देखेंगे। देखिए, हम लोगों ने देखा मनुष्य को समझ में आ गया था कि केवल शिकार करने से काम नहीं चलेगा, तो ये लोग पशुओं को पालने लगे। लेकिन एक समस्या तब भी है, चारागाह है, मौसम बदला, घास खत्म हो गई। तो इसका सॉल्यूशन क्या था? बहुत सारे ऐसे पशुचारक समाज सामने आए जो अपने पशुओं को लेके लगातार चारागाह की वजह से एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होते रहते थे। यानी आज यहाँ पे हैं और जब यहाँ पे घास खत्म हो गई, मौसम बदल गया तो दूसरे चारागाह में चले गए। तो इनको निश्चित पता होता था कि किस चारागाह में जाना है, चारागाह इनके निश्चित होते थे। आज भी ऐसे बहुत सारे पशुपालक समाज हैं। अगर हम लोग बात करें उदाहरण की, तो जो उष्णकटिबंधीय अफ्रीका है वहां पर गाय और बैल प्रमुख पशु हैं जिनका पालन किया जाता है, जबकि सहारा और एशिया के जो मरुस्थल हैं उसमें भेड़ है, बकरी है, ऊंट है, इन सबको पाला जाता है। और भी क्षेत्रों के बारे में मैंने डिटेल्स दी है कि अलग-अलग क्षेत्रों में किन पशुओं को पाला जाता है। इसके बाद देखिए जो हमारा चलवासी पशुचारण है ये कहाँ-कहाँ हो रहा है, तो इसका प्रमुख क्षेत्र उत्तरी अफ्रीका के अटलांटिक तट के अरब प्रायद्वीप होता हुआ, यहाँ अफ्रीका के जो अटलांटिक तट है, सॉरी अटलांटिक जो तट है अफ्रीका का, यहाँ से होता हुआ मंगोलिया और मध्य चीन तक फैला है। यानी इस पूरी बेल्ट में आपको ऐसे चरवाहे मिल जाएंगे। दूसरा क्षेत्र यूरोप और एशिया के टुंड्रा प्रदेश में है, जो हमारा टुंड्रा प्रदेश है वहां पर आपको मिल जाएंगे ऐसे चरवाहे। जबकि तीसरा क्षेत्र दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिमी एशिया और मेडागास्कर द्वीप पर है। तो दक्षिण पश्चिमी एशिया है, और सॉरी दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका है, मेडागास्कर है, यहाँ पर भी आपको इस तरह के पशुचारक समाज के लोग मिल जाएंगे। तो नए चारागाह की खोज में जैसा कि मैंने कहा ये लोग लगातार एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं। इसको कहा जाता है ऋतु प्रवास। जब एक ऋतु के बाद दूसरी ऋतु में चरवाहे एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो इसको ऋतु प्रवास कहा जाता है। इसके कुछ उदाहरण हैं, जैसे भारत में हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भूटिया लोगों के समूह ग्रीष्म काल में, गर्मी के मौसम में मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्रों में चले जाते हैं। तो ये जो सारे हमारे चरवाहा समाज के लोग हैं, ये क्या करते हैं, जब गर्मी का मौसम आता है तो पर्वतीय क्षेत्र में चले जाते हैं और जब सर्दी का मौसम है तो मजबूरी है इनकी कि ये पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी क्षेत्र में आ जाते हैं। तो देखिए आगे मैंने और भी एग्जाम्पल दिए हैं, लेकिन सभी को हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे बिकॉज उसको आप पीडीएफ में इजीली पढ़ सकते हैं। मेरा यहाँ पर लक्ष्य होता है कि आपके कॉन्सेप्ट को मैं इतना क्रिस्टल क्लियर बना दूं कि आपको हर चीज समझ में आ जाए देखते ही। तो आगे देखते हैं। अब देखिए जो चलवासी पशुचारक हैं इनकी संख्या घटती जा रही है। क्यों घटती जा रही है? एक तो देखिए अब राजनीतिक सीमाएं हैं, ऐसा नहीं है कि आप पशुओं को चराते हुए भारत को पार करके नेपाल निकल गए और इस तरह से अब आप नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात है, आ, कई जगहों पर देशों में नई बस्तियों की योजना बन रही है, जहां पे चारागाह है वहां पर बस्ती बनाई जा रही है बड़े बड़े मॉल बनाए जा रहे हैं। तो इन सब वजहों से अब जो चारागाह, ये जो हमारे जो पशुचारक समाज है, इनमें कमी लगातार आ रही है। अब देखिए, हम लोगों ने ऐसे चरवाहों को देख लिया जो एक स्थान से दूसरे स्थान पे मूव होते रहते हैं, लेकिन इसके साथ ही वाणिज्य पशुधन पालन भी होता है। वाणिज्य पशुधन पालन मतलब बहुत बड़े पैमाने पे पशुओं को पालना। देखिए यहाँ पर आपको कितना बड़ा फॉर्म दिख रहा है, तो ये जो पूरा फार्म है ये वाणिज्य पशुधन पालन का एक एग्जाम्पल है। ये आपको ज्यादातर कहाँ दिखेगा? पश्चिमी देशों में दिखेगा। क्यों पश्चिमी देशों में दिखेगा? क्योंकि इसमें पैसा बहुत लगता है। इस तरह के इतने बड़े-बड़े फॉर्म बनाने में बहुत पैसा लगता है, टेक्नोलॉजी लगती है। और देखिए इसमें आपको खास चीज क्या दिखेगी कि बहुत बड़ा चारागाह होगा। और चारागाह ऐसा नहीं है कि पूरे चारागाह पे एक बार में पशुओं को छोड़ दिया गया, नहीं। यहाँ पर ऐसा तो है नहीं कि ये लोग शिफ्ट करेंगे, एक मौसम में यहाँ आए दूसरे मौसम में वहां आए। तो ये लोग क्या करते हैं कि पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं चारागाह को। एक पार्ट की घास खत्म हुई, दूसरे पार्ट में पशुओं को शिफ्ट कर दिया, तब तक इस वाले पार्ट में क्या हुआ, फिर से घास तैयार कर ली। तो आ, यानी कि बहुत ही टेक्नोलॉजिकल तरीके से और बहुत ही एक ऑर्गेनाइज्ड तरीके से पशुपालन का काम होता है। और यहाँ पर वाणिज्य जो पशुपालन है, इसमें एक चीज ये भी है कि पशुओं की संख्या भी नियंत्रित रखी जाती है। उतने ही पशुओं को यूज किया जाता है, या कह लीजिए उतने ही पशुओं का पालन किया जाता है जितने पशुओं के लिए इनके पास चारागाह उपलब्ध है। अच्छा देखिए, ये जो आपकी वाणिज्यिक पशुपालन है, इसमें आपको एक चीज और दिखेगी, जैसे गाय का पालन हो रहा है तो केवल गाय ही दिखेगी, ऐसा नहीं है कि गाय के साथ घोड़े भी हैं, बकरियां भी हैं। और किन-किन पशुओं का पालन होता है, भेड़ है, बकरी है, गाय है, बैल हैं, घोड़े हैं, इन सभी पशुओं का पालन होता है। लेकिन जैसा मैंने कहा, एक जगह पर केवल एक पशु का पालन होगा, ऐसा नहीं है एक ही फॉर्म में मल्टीपल टाइप के एनिमल्स हों। अच्छा, यहाँ पर बहुत ही वैज्ञानिक ढंग से पशु की खाल निकाली जाती है, मांस निकाला जाता है और इसके साथ ही ऊन वगैरह निकाली जाती है। और फिर क्या किया जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है। वर्ल्ड में जो अलग-अलग कंट्रीज हैं वहां पर ये एक्सपोर्ट किया जाता है। और अगर हम लोग देखें तो यहाँ की मुख्य चीज़ क्या है इस तरह की वाणिज्यिक पशुपालन की, कि इसमें पैसा बहुत लगता है। इसमें देखिए पशुओं के प्रजनन में जो जननिक सुधार है, यानी कि जो पशु हैं उनके डीएनए में जो सुधार किया जा सकता है, उनकी नस्लों में जो सुधार किया जा सकता है, उसके ऊपर ध्यान दिया जाता है। पशुओं को बीमारी से बचाया जाता है। यानी टोटली आप एक तरह से कह लीजिए कि जैसे कोई कॉमर्शियल काम होता है बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से, वैसे ही पशुपालन यहाँ पे होता है। और ये कहाँ कहाँ होगा विश्व में, जैसे न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया हो गए आपके।
इसके साथ ही आपका उरुग्वे हो गया और फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में आ, कुछ पार्ट हो गए जहां पर आपको ये वाणिज्यिक पशुधन पालन होता हुआ दिखेगा। तो आ, यहाँ पर मैप है जहां पर आप देख सकते हैं कि वाणिज्यिक पशुधन पालन हो रहा है। अब देखिए, हम लोगों ने पशुपालन को तो समझ लिया, अब हम लोग देखेंगे कि विश्व में अलग-अलग भागों में किस-किस तरह की कृषि दिखाई देती है। और एक देखिए बहुत ही जाहिर सी बात है, क्योंकि पूरे विश्व में इतने प्रकार की क्लाइमेट मिलती है, अलग-अलग तरह की मिट्टी है, अलग-अलग तरह की भौगोलिक दशाएं हैं, कहीं पे पर्वत है तो कहीं पे पठार है तो कहीं पे मैदान है। और इसके साथ ही जो कैपिटल है, जो आपकी टेक्नोलॉजी है, वो भी अलग-अलग है। कहीं पे टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है, कहीं पे उतनी अच्छी नहीं है। तो जाहिर सी बात है पूरे विश्व में अलग-अलग तरह की कृषि देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम लोग जिस तरह की कृषि की बात करेंगे ये है निर्वाह कृषि। तो निर्वाह कृषि को देखिए, हम लोग बात कर रहे हैं निर्वाह कृषि की, इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक हो गई आदिकालीन निर्वाह कृषि और दूसरी हो गई गहन निर्वाह कृषि। अब देखिए, जो आपकी गहन निर्वाह कृषि है ये भी अपने आप में दो तरह की होती है, एक जिसमें चावल की खेती होती है और दूसरी जिसमें चावल की खेती नहीं होती है। तो आ, थोड़ा सा अपने माइंड में क्लियर रखिएगा, हम लोग पढ़ रहे हैं निर्वाह कृषि। निर्वाह कृषि के मैंने कहा दो भाग हैं, एक आदिकालीन निर्वाह कृषि, दूसरा गहन निर्वाह कृषि। और जो गहन निर्वाह कृषि देखेंगे इसके भी दो भाग हैं, एक जिसमें चावल की खेती होती है और दूसरी जो चावल विहीन गहन निर्वाह कृषि है। चलिए हम लोग एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आदिकालीन निर्वाह कृषि। देखिए, आदिकालीन नाम से ही समझ में आ रहा है कि पुराने समय के जो लोग थे वो इस तरह की खेती करते थे। खासकर जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं विश्व के, यहाँ पर इस तरह की खेती देखी जाती थी। इसको स्थानांतरणीय कृषि भी कहते हैं, यानी कि एक भूमि का उपयोग किया फिर इसको छोड़ के अगली भूमि का उपयोग किया, तब तक ये भूमि फिर से तैयार हो गई। अब देखिए ये जो कृषि है ये कैसे होती थी, पहले आपको ये बता देता हूँ। मान लीजिए ये जमीन का टुकड़ा है, अब जाहिर सी बात है शुरुआती समय है तो हर जगह जंगल थे, तो यहाँ पर जंगल होंगे। आप गए, आपने जंगल को साफ किया, लकड़ियों को काटा, जंगल में आग लगा दी और यहाँ की जो जमीन है वो खाली हो गई। अब ये जो खाली जमीन है आपने क्या किया, इस पर कृषि कर ली और कृषि की आपने तीन साल पांच साल जब तक जमीन उर्वर रही। अब ये जो बहुत पुराना समय है इसमें खाद तो है नहीं, तो जब ये जमीन उर्वर नहीं रह गई तो इसको छोड़ के चले गए जमीन नंबर दो पे, इसके ऊपर खेती करने लगे। और जब इस पे खेती करते करते थोड़ा समय बीत गया तो आ, ये जमीन उर्वर हो गई। और फिर अगर बहुत लंबा समय हो चुका है खेती करते हुए ये जमीन उर्वर नहीं हुई तो फिर एक नई जमीन तैयार कर ली। तो इस तरह की जो कृषि है इसको झूमिंग खेती भी कहते हैं।
इसके कुछ नाम है, जैसे कि भारत का जो उत्तर पूर्वी हिस्सा है उसमें इसे झूमिंग खेती कहते हैं। मध्य अमेरिका और मैक्सिको में मिल्पा और मलेशिया और इंडोनेशिया में इसको लादांग के नाम से जाना जाता है। इसमें देखिए जाहिर सी बात है आदिम समय है, आ, उस समय के लोग आ, या कह लीजिए जो आदिवासी वगैरह समुदाय हैं वही इस तरह की खेती वर्तमान में विश्व में कर रहे हैं। तो इसमें आपको पुराने औजार दिखेंगे, जैसे लकड़ी की कुदाली, फावड़े, यानी कि बहुत ज़्यादा कोई नए तरीके के औजार और ट्रैक्टर वगैरह तो बिल्कुल ही नहीं दिखेंगे। पुरानी तरह की कृषि है और इसमें क्योंकि वन को जलाया जाता है तो इन्वायरमेंट के लिए प्रॉब्लम आती है, ज़मीन धीरे धीरे अनुपजाऊ हो जाती है। तो कुल मिला के ये एक सस्टेनेबल टाइप की एग्रीकल्चर नहीं है, लेकिन फिर भी विश्व के कुछ हिस्से हैं जिनको आप मैप पर देख सकते हैं। विश्व के इन हिस्सों में आज भी ये जो आपकी स्थानांतरणी कृषि है या आदिकालीन जो निर्वाह कृषि है, ये विश्व के कुछ हिस्सों में हो रही है। अब देखिए बात कर रहे हैं गहन निर्वाह कृषि की। तो इस प्रकार की कृषि मानसूनी एशिया के घने बसे देशों में होती है, यानी ऐसे देश जहां पे जनसंख्या बहुत ज्यादा है एशिया के और जहां पर मानसूनी जलवायु है, यहां पर आपको गहन निर्वाह कृषि दिखेगी। दो प्रकार की होती है, एक तो चावल प्रधान, यानी कि जिसमें जो प्रमुख फसल होती है वो चावल होती है। तो अधिक जनसंख्या, देखिए क्या है कि ये जहां पर चावल वाली गहन निर्वाह कृषि हो रही है वहां पे जनसंख्या घनत्व तो बहुत ज्यादा है, यानी एक छोटे से खेत में बहुत सारे लोग निर्भर हैं। मालूम हुआ तीन परिवार चार परिवार जो हैं, चाचा ताऊ सारे के सारे एक खेत के ऊपर निर्भर हैं। तो इसलिए खेतों का आकार छोटा होता है और जो कृषि का काम होता है उसमें पूरा परिवार लगा रहता है। भूमि का बहुत ज़्यादा गहन उपयोग होता है, यानी कि काफ़ी उर्वरक वगैरह लगा के ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा फसल प्राप्त करने की कोशिश की जाती है। यंत्रों की अपेक्षा मानव श्रम, श्रम का अधिक उपयोग होता है, क्योंकि लोग ज़्यादा हैं तो यंत्र की बजाय जो मनुष्य है वो खुद काम करता है। और उर्वरता बनाए रखने के लिए जो पशुओं का गोबर है, इसकी खाद है, हरी खाद है, इन चीज़ों का यूज़ किया जाता है। इस कृषि में देखिए प्रति इकाई उत्पादन तो अधिक होता है, यानी एक खेत की अगर बात करें, पर यूनिट की बात करें, जैसे एक हेक्टेयर में ज़्यादा गेहूं हो जाएगा, ज़्यादा चावल की है तो चावल कहना चाहिए, तो पर हेक्टेयर इसमें आपको चावल तो ज़्यादा मिलेगा, लेकिन हर कृषक के हिस्से में कम पड़ेगा, क्योंकि एक खेत में 20-20 लोग अगर काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है जब सब में डिवाइड होगा तो बहुत कम चावल सबके हिस्से में आएगा। तो प्रति इकाई उत्पादन अधिक होता है, लेकिन प्रति कृषक जो उत्पादन है वो कम रह जाता है।
चावल रहित गहन निर्वाह कृषि की बात करते हैं, यानी यह भी गहन निर्वाह कृषि ही है, लेकिन इसमें चावल मुख्य फसल नहीं है। मानसूनी एशिया के अनेक भागों में उच्चावच जलवायु, मृदा और अन्य भौगोलिक कारकों की भिन्नता के कारण धान की फसल नहीं उगाई जा सकती है। तो जहां पर धान की फसल नहीं हो सकती है, जैसे उत्तरी चीन, मंचूरिया, उत्तरी कोरिया, उत्तरी जापान, इन जगहों पर गेहूं, सोयाबीन, जौ और सोरपम बोया जाता है। भारत में सिंध गंगा के मैदान के पश्चिमी भागों में गेहूं और दक्षिण और पश्चिमी शुष्क प्रदेश में ज्वार बाजरा प्रमुख रूप से उगाया जाता है। इस कृषि की अधिकतर विशेषताएं वही हैं जो अभी हम लोगों ने चावल प्रधान कृषि की देखी थी। बस इसकी खास बात क्या है कि इसमें सिंचाई की जाती है। देखिए, चावल इसीलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि पानी कम है, तो इसीलिए यहाँ पर सिंचाई की जाती है। अब देखिए, गहन निर्वाह कृषि का जो क्षेत्र है इसका विश्व में कहाँ कहाँ वितरण है देख लेते हैं। तो हम लोगों ने देखा मानसूनी प्रदेशों में ही इस तरह की कृषि होती है। तो जाहिर सी बात है ये जो हमारा मानसून जलवायु वाला क्षेत्र है यहाँ पर ही आपको इस तरह की कृषि दिखेगी। एक हम लोगों ने देखी चावल के साथ, यानी चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि, और दूसरी देखी चावल विहीन गहन निर्वाह कृषि। तो ये जो डार्क ब्लैक कलर आपको दिख रहा है ये चावल वाली गहन निर्वाह कृषि को दिखा रही है, यानी कि ये वो स्थान है जहां पर आर्द्रता ज्यादा रहती है और इसलिए यहाँ पर चावल की खेती होती है। और वहीं पर ये जो इसके पास वाले स्थान है, ये वाले जो हल्का ग्रे कलर आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे, ये सारे स्थान वो हैं जहां पर चावल की बजाय अन्य फसलों को उगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर भी जो खेती का प्रकार है वो गहन निर्वाह कृषि ही है। अब देखिए बात करेंगे रोपण कृषि की। तो यूरोपीय लोगों ने विश्व भर में कब्जा किया और फिर अलग-अलग तरह से इन्होंने खेती की। एक समय था जब भारत है, इंडोनेशिया है, बहुत जगहों पे यूरोप के अलग-अलग देशों का कब्जा हो गया था। तो इसी में से जो यूरोपीय लोगों ने खेतियां की उसी में से एक कृषि थी जिसको रोपण कृषि कहा गया। यूरोपीय उपनिवेशों ने अपने अधीन उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में चाय, कॉफी, कोको, रबड़, कपास, गन्ना, केला और अनानास के पौधे लगाए। ये देखिए यहाँ पर रोपण कृषि हो रही है। इस कृषि की मुख्य विशेषता है कि ये भूमि के बहुत बड़े क्षेत्र पे की जाती है, यानी कृषि क्षेत्र का आकार बहुत बड़ा होता है। अच्छा, इसमें पूंजी भी ज्यादा लगती है, इसमें मैनेजमेंट आपको करना होता है। कई सारी देखिए मूवीज बनी है जिसमें कि लोगों को जबरदस्ती ले जाया जाता है इस तरह के फार्म में और उनसे काम कराया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, बहुत बड़ी संख्या में एक समय पे जो दास हैं उनसे काम कराया जाता था। तो इसमें बहुत ज़्यादा पूंजी लगती है, मैनेजमेंट होता है, तकनीक लगती है और वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग होता है। ये एक फसली कृषि है।
जिसमें किसी एक फसल का ही उत्पादन किया जाता है, केवल एक फसल पे फोकस होता है। तो इस तरह की जो कृषि है ये उन जगहों पे हो रही है जहां पे सस्ते श्रमिक मिल जाते हैं, यातायात को विकसित किया जाता है, जिससे कि जो बागान में जैसे चाय हुई तो इसको आसानी से बाजार तक पहुंचाया जा सके। फ्रांस वासियों ने पश्चिमी अफ्रीका में कॉफी और कोकोआ के पौधे लगवाए थे। ब्रिटेन वासियों ने भारत में, श्रीलंका में चाय के बाग लगाए, मलेशिया में रबड़ के बाग लगाए, पश्चिमी द्वीप समूह में गन्ने की खेती करवाई, केले की खेती करवाई। आ, एक तरह से ये बागान कहे जाते हैं। तो खे, आ, गन्ने के बागान, केले के बागान लगवाए पश्चिमी द्वीप समूह वगैरह में ब्रिटेन के द्वारा। तो आ, कुल मिला के और भी देखिए इसके एग्जाम्पल हैं, लेकिन कुल मिला के इन लोगों ने क्या किया, शासन स्थापित किया और फिर वहां पर अपने आ, बागान लगाए। अब देखिए वर्तमान में जाहिर सी बात है अधिकतर जगहों पर स्थिति बदल चुकी है। कुछ जगहों पे अभी भी यूरोप वासियों के पास ये बागान का कब्जा है, लेकिन अधिकतर जो नागरिक हैं या जो सरकार है उनके नियंत्रण में रोपण कृषि आ गई। अब देखिए रोपण कृषि को समझ लिया। अगली तरह की कृषि है विस्तृत वाणिज्यिक अनाज कृषि। तो इसके नाम में ही छिपा है ये कैसे हो रही होगी। विस्तृत यानी बहुत बड़े क्षेत्र में होगी, वाणिज्यिक माने कॉमर्शियल यानी कि यहाँ पर यंत्रों का, टेक्नोलॉजी का यूज होगा, अनाज यानी अनाज की खेती की जाएगी। तो मध्य अक्षांशों के आंतरिक अर्ध शुष्क प्रदेशों में, कहां पर जो अर्ध शुष्क प्रदेश हैं वहां पर ऐसी खेती होती है। इसकी मुख्य फसल गेहूं है। यहाँ पर यानी कि जहां पर विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि हो रही है यहाँ पर मुख्य फसल क्या है, गेहूं है। लेकिन इसके साथ ही मक्का, जौ, राई, जई इनको भी बोया जाता है, लेकिन जो मुख्य फसल है वो गेहूं ही है। इस कृषि में जैसा कि मैंने कहा खेतों का आकार बहुत बड़ा होता है, तभी इसका नाम ही विस्तृत है। और खेत जोतने से फसल काटने तक सभी कार्य यंत्रों के द्वारा होते हैं, क्योंकि वाणिज्यिक खेती है। इसमें प्रति एकड़ उत्पादन कम होता है। देखिए पहले हम लोगों ने देखा था जो आपकी गहन निर्वाह कृषि थी उसमें प्रति एकड़ उत्पादन ज्यादा था, इसमें उल्टा क्या है, प्रति एकड़ उत्पादन कम है लेकिन प्रति व्यक्ति उत्पादन ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यंत्रों का प्रयोग हो रहा है। पूरे खेत में मालूम हुआ एक व्यक्ति काम कर रहा है, पूरा खेत एक व्यक्ति का है। तो ऐसे में एक व्यक्ति जब इतने बड़े खेत का मालिक होगा तो प्रति व्यक्ति उत्पादन तो बहुत ज्यादा होगा, लेकिन पर एकड़ उत्पादन उतना ज्यादा नहीं होता। अब देखिए लोकेशन की बात कर लेते हैं। तो आपको मैप पर देखना है, मैं आपको लोकेशन बताऊंगा। यूरेशिया में जो स्टेपीज हैं, इसके साथ ही उत्तरी अमेरिका में जो प्रेरीज घास के मैदान हैं, अर्जेंटीना के पास में जो पंपास के घास के मैदान हैं, दक्षिण अफ्रीका के वेल्ट्स हो गए, ऑस्ट्रेलिया के द, डाउन्स हो गए और न्यूजीलैंड का जो कैंटरबरी का क्षेत्र है या कैंटरबरी के जो मैदान हैं, इन सभी में आपको ये विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि होती दिखेगी। तो आ, ये सारे कैसे प्रदेश हैं? अर्ध शुष्क प्रदेश हैं। जब मैं आपको विश्व के अलग अलग जो प्रदेश हैं, जलवायु प्रदेश, उनके बारे में बताऊंगा तो इनको मैं आपको और भी डिटेल में बताऊंगा। अब देखिए अगला कृषि का हमारा प्रकार है मिश्रित कृषि। तो इस प्रकार की कृषि विश्व के अत्यधिक विकसित भागों में होती है, जैसे आपका उत्तर पश्चिमी यूरोप हो गया, इसके साथ ही आपका उत्तरी अमेरिका का पूर्वी भाग हो गया। देखिए उत्तरी अमेरिका का मैप पर देखिए पूर्वी भाग, इसके साथ ही फिर यूरेशिया के कुछ हिस्से हो गए, दक्षिणी महाद्वीपों के जो समशीतोष्ण अक्षांश वाले भाग हैं। देखिए दक्षिणी महाद्वीप मतलब जो दक्षिणी गोलार्ध में महाद्वीप हैं, और इनके कौन से भाग जो समशीतोष्ण अक्षांश के ऊपर भाग आते हैं, वहां पर आपको मिश्रित खेती दिखेगी। इस कृषि में खेतों का आधार आ, आकार मध्यम होता है, यानी ना खेत बहुत बड़ा होगा ना छोटा होगा। इसमें गेहूं है, जौ, राई, जई, मक्का, चारे की फसल और कंदमूल वगैरह प्रमुख रूप से बोए जाते हैं। चारे की फसलें मिश्रित कृषि की प्रमुख घटक है। अब देखिए मिश्रित कृषि है तो फसल के साथ पशुपालन होगा, दो चीजें मिक्स होंगी तभी मिश्रित कृषि बनेगी। तो फसल के साथ पशुपालन होगा और जब पशुपालन करना है तो आपको चारे की जरूरत पड़ेगी, तो चारा यहाँ पर जो है फसल के साथ जरूर उगाया जाता है। फसल उत्पादन और पशुपालन दोनों को इसमें एक समान महत्व दिया जाता है। फसल के साथ पशु जैसे मवेशी है, भेड़ है, सुअर है और भी जो पशु हैं, इन सभी को आ, पाला जाता है, इन पशुपालन होता है। इसमें शस्यावर्तन होता है और अंतःफसली कृषि मृदा जो है ये मृदा की उर्वरता को बनाए रखती है, यानी कि जैसे कि जो हमारे यहाँ क्रॉप रोटेशन होता है, इन सब चीज़ों से, इन सब टेक्निक की मदद से यहाँ पर जो मृदा की उर्वरता है उसको बनाए रखा जाता है। फिर आ जाती है डेयरी कृषि। देखिए डेयरी व्यवसाय दुधारू पशुओं के पालन पोषण का सबसे उन्नत और दक्ष प्रकार है, यानी कि जो डेयरी व्यवसाय है इसके मदद से क्या किया जाता है, केवल जो दुधारू पशु हैं उनका पालन पोषण किया जाता है। इसमें पूंजी की भी ज्यादा जरूरत होती है, बहुत ज्यादा पैसा चाहिए होगा। पशुओं के लिए छप्पर है, घास संचित करने वाले भंडार हैं, दुग्ध उत्पादन में अधिक यंत्र हैं, आ, कुल मिला के पूंजी बहुत चाहिए होगी, क्योंकि देखिए इतने ज़्यादा पशु हैं तो उनके लिए आप एक छत बनाएंगे, आ, उनके लिए घास संचित करेंगे क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा इनका चारा चाहिए होगा, और फिर आपको यंत्र वगैरह भी चाहिए होंगे। कुल मिला के पूंजी बहुत ज़्यादा लगेगा। पूंजी का मतलब होता है कैपिटल यानी पैसा, तो पैसा बहुत होना चाहिए आपके पास डेयरी कृषि करने के लिए। पशुओं के स्वास्थ्य, प्रजनन और पशु चिकित्सा पर भी अधिक ध्यान दिया जाता है। पशु स्वस्थ रहे, अगर लंबा जीवित रहेगा तभी तो आपको ज़्यादा लाभ देगा, प्रजनन पे ध्यान दिया जाता है और साथ में पशु चिकित्सा, यानी पशु बीमार है तो उसकी तत्कालीन चिकित्सा, इन चीजों पे ध्यान होता है। गहन श्रम की आवश्यकता होती है। गहन श्रम मतलब लेबर इंटेंसिव है, बहुत ज्यादा इसमें परिश्रम की जरूरत होती है, लोग बहुत लगते हैं। पशुओं को चराने, दूध निकालने आदि कार्यों के लिए पूरे साल इसमें लेबर की जरूरत होती है, क्योंकि फसल की तरह इनमें कोई अंतराल नहीं होता है। आ, इसलिए देखिए क्या है, फसल है एक आपने बोई, उसके बाद काट दी, खेत खाली पड़ा है, अब इतने दिन आपको श्रम नहीं करना है। यहाँ पर क्या है, पूरे साल आपके पास जानवर रहेंगे। जब पूरे साल मवेशी है तो पूरे साल चराना पड़ेगा, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, तो पूरे साल जो है इसमें लेबर की जरूरत होती है। एक लेबर इंटेंसिव ये काम है। डेयरी कृषि का कार्य नगरीय और औद्योगिक केंद्रों के समीप किया जाता है, क्योंकि ये ताजा दूध और अन्य डेयरी उत्पाद के अच्छे बाजार होते हैं। अब अब देखिए क्या है, हाँ, अगर आप वॉन थुनिन का मॉडल पढ़ें तो वहां पे भी देखेंगे कि जो मार्केट है उसके ठीक पास में डेयरी वगैरह का काम होता है। उसका कारण क्या है, डेयरी का जो सामान है वो खराब हो जाने वाला है, तो जल्दी से जल्दी मार्केट में पहुंचा दिया जाए। अब हालांकि स्थिति बदल गई है, क्योंकि यातायात के साधन तेज हो गए हैं, मालूम हुआ बुलेट ट्रेन से भेज दिया या एयरप्लेन से भेज दिया। आ, इसके साथ ही अब प्रशीतक हो गए हैं, वाहन ऐसे हैं जो ठंडे बने रहते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हो गई हैं कि जो डेयरी है वो मार्केट से काफ़ी दूर भी आ, स्थापित होने लगी है। अब ये जो वाणिज्यिक डेयरी है, वाणिज्यिक मतलब कॉमर्शियल, जहां पर लाभ के लिए काम किया जाता है, तो ये जो कॉमर्शियल डेयरी है विश्व के तीन प्रमुख क्षेत्रों में आपको दिखेगी। उत्तर पश्चिमी यूरोप का क्षेत्र, ये देखिए, ये मैप में देखिए आप, उत्तर पश्चिमी यूरोप का क्षेत्र जो ब्लैक कलर से आपको दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही दूसरा इसमें क्षेत्र आ जाता है कनाडा। सबसे ज्यादा तो ये आपको उत्तर पश्चिमी यूरोप में ही दिखेगी, इसके बाद कनाडा में भी आपको डेयरी कृषि होती दिखेगी। और इसके साथ ही जो दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पर भी दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में भी आपको डेयरी कृषि होती हुई दिखाई देगी। अब देखिए बात करेंगे भूमध्य सागरीय कृषि की। तो भूमध्य सागरीय कृषि बहुत ही विशिष्ट तरह की कृषि है। इसका विस्तार भूमध्य सागर के समीपवर्ती क्षेत्र, जो दक्षिणी यूरोप से उत्तरी अफ्रीका में ट्यूनीशिया और फिर अटलांटिक तक फैला है, यानी कि भूमध्य सागर के पास का ये जो क्षेत्र है यहाँ पर इसका विस्तार है। साथ ही में दक्षिणी कैलिफोर्निया, मध्यवर्ती चिली, दक्षिणी अफ्रीका का दक्षिण पश्चिमी भाग और ऑस्ट्रेलिया का दक्षिण और दक्षिण पश्चिम भाग, इन सभी जगहों पर भूमध्य सागरीय कृषि होती है। इन सभी की विशेषता क्या है, एक जैसी यहाँ पर जलवायु मिलती है इन सब स्थानों पे।
खट्टे फलों की आपूर्ति करने में ये क्षेत्र बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी कि यहाँ पर आपको कैसे फल मिलेंगे, जो खट्टे फल होते हैं जैसे अंगूर वगैरह। अंगूर की कृषि यहाँ की एक बहुत बड़ी विशेषता है। ये देखिए यहाँ पर अंगूर के बागान लगे हुए हैं फोटो में। इस क्षेत्र में कई आ, आ, यहाँ से यानी कि जो भूमध्य सागरीय प्रदेश हैं यहाँ से बहुत सारी जगहों पे अच्छे किस्म की जो अंगूरों की शराब है वो बेची जाती है। यहाँ की जो अंगूर की शराब है वो बहुत फेमस है। यहाँ पर जो निम्न श्रेणी के अंगूर हैं उनको सुखाकर मुनक्का और किशमिश बनाई जाती है। अंजीर और जैतून भी यहाँ उत्पन्न होता है। इसके बाद देखिए जो अगली तरह की कृषि है वो है बाजार के लिए सब्जी की खेती और उद्यान कृषि। यानी कि देखिए उद्यान मतलब क्या होता है, बगीचा। तो जैसे ट्यूलिप का पौधा हो गया, ट्यूलिप के जो फूल होते हैं, इन सब की कृषि करना। तो इस प्रकार की कृषि में अधिक मुद्रा मिलने वाली फसलें, जैसे कि जिन फसलों को बेच के ज़्यादा पैसा मिलेगा, जैसे सब्जियां हैं, फल है, पुष्प है, इन सब की खेती की जाती है और इन चीज़ों की मांग नगरीय क्षेत्रों में ज़्यादा होती है। तो इस कृषि में खेतों का आकार छोटा होता है और खेत अच्छे यातायात साधनों के द्वारा जो नगरीय केंद्र हैं उससे जुड़े होते हैं। तो देखिए नगर के जो के आ, जो नगर है जहां पर ज़्यादा आय वाले लोग रहते हैं, जाहिर सी बात है वहीं पर ये चीज़ें बिकेंगी। तो वहीं पर ये फूल वगैरह जो है अच्छे यातायात साधनों के माध्यम से पहुंचा दिए जाते हैं। इसमें श्रम बहुत गहन होता है, यानी लेबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, पूंजी भी ज़्यादा लगती है, पैसा भी ज़्यादा लगता है। इसके साथ ही सिंचाई, उर्वरक, अच्छी किस्म के बीज, कीटनाशक, हरित गृह और शीत क्षेत्रों में कृत्रिम ताप, देखिए जहां पर बहुत सर्दी है वहां पे कृत्रिम ताप की व्यवस्था करना भी जरूरी हो जाता है, जिससे फूल वगैरह खराब ना हो। तो ये सारी चीजें, सिंचाई, उर्वरक, इन सब चीजों की जरूरत होती है। इस प्रकार की कृषि उत्तर पश्चिमी यूरोप, संयुक्त राज्य अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग, भूमध्य सागरीय प्रदेश में देखी जाती है। और यहाँ पर क्यों ये कृषि देखी जाती है? क्योंकि यहाँ जो औद्योगिक क्षेत्र हैं वहां पर जनसंख्या घनत्व बहुत ज्यादा, और वो भी कैसी जनसंख्या है जिसके पास पैसा है, जो ये सब खरीद सकती है। तो ऐसे देशों में जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका का उत्तर पूर्वी भाग है, उत्तर पश्चिमी यूरोप है, यहाँ पर आपको इस तरह की आ, बागान है, या कह लीजिए उद्यान कहना चाहिए, बागान नहीं, इस तरह के जो उद्यान है, सब्जी की खेती है, ये सब होती दिख जाएगी। नीदरलैंड पुष्प उत्पादन में बहुत ज्यादा विशिष्टता रखता है। यहाँ से बागवानी फसल, खासकर जो ट्यूलिप है, एक प्रकार का फूल, ये देखिए आपके सामने ट्यूलिप है, तो ये जो ट्यूलिप है ये यूरोप के जो खास खास शहर हैं वहां पर भेजा जाता है। कहाँ से? नीदरलैंड से। जिन प्रदेशों में कृषक केवल सब्जियां पैदा करते हैं वहां इसको ट्रक कृषि, यानी कि इंग्लिश में कहते हैं ट्रक फार्मिंग। तो जहां पर केवल सब्जी पैदा की जा रही है वहां इसे ट्रक फार्मिंग कहा जाता है।
ट्रक फार्म एवं बाजार के मध्य की दूरी जो है, देखिए क्या है कि बाजार है एक तरफ, दूसरी तरफ आप जहां पे खेती कर रहे हैं, इसके बीच की जो दूरी है ट्रक एक रात में तय कर लेता है, जिससे कि सब्जी वगैरह खराब ना हो। तो इसी आधार पे इसको ट्रक फार्मिंग या ट्रक कृषि कहा जाता है। कुछ और चीजें देख लेते हैं। देखिए, पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अमेरिका के औद्योगिक क्षेत्रों में उद्यान कृषि के अलावा कारखाना कृषि भी की जाती है। इसमें पशुधन पाला जाता है, जिसमें खासकर जो गाय, गाय बैल हैं आ, और जो आ, जिसको मुर्गा पालन कहते हैं, ये सारी चीजें होती हैं। इन्हें बाड़े में कारखानों में तैयार बने आ, बनाए भोजन पर रखा जाता है, यानी कि जो भोजन है इनको कार, आ, कारखानों में जो तैयार भोजन होता है वो इन्हें दिया जाता है। बीमारियों का ध्यान रखा जाता है। इसमें भवन निर्माण, यंत्र खरीदना, प्रकाश और ताप की व्यवस्था करना, पशु चिकित्सा, इन सब के लिए पैसा लगाया जाता है। अच्छी नस्ल का चुनाव और जो प्रजनन है ये वैज्ञानिक विधियों के आधार पर होता है। कृषि करने वाले संगठन के आधार पर भी कृषि को वर्गीकृत किया जा सकता है। अभी देखिए हम लोगों ने जलवायु वगैरह के आधार पर कृषि को देखा। अब कृषि जो अलग-अलग संगठन करते हैं उसके आधार पर भी कृषि हो सकती है, कृषि को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे कि सहकारी कृषि। सहकारी कृषि क्या है? देखिए हमारे देश में अमूल एक बहुत बड़ा ब्रांड है। तो अमूल में क्या होता है, एक आपकी सहकारी संस्था है जिसका नाम है अमूल। सारे किसान जाते हैं संस्था को अपना दूध बेच देते हैं। ये जो दूध है अमूल अब क्या करता है, इसको पैक करता है जिससे ये ज़्यादा लंबे समय तक चल सके। इसके साथ ही इसकी बढ़िया ब्रांडिंग करता है, अच्छे से इसको आ, पेश करता है, एडवर्टाइजिंग करता है। तो इससे क्या होता है कि जो किसान का दूध है वो महंगे दामों पे बिक पाता है। अदरवाइज जो दूध है वो सस्ता बेचना पड़ेगा, तो किसान को अपने दूध का अच्छा पैसा मिलता है अमूल से। तो ये सहकारिता हो गई, जिसमें कि क्या होता है कि कई सारे किसान मिलके अपना एक संगठन बना लेते हैं और फिर इस संगठन का उद्देश्य होता है कि जितने भी इससे जुड़े हुए किसान हैं सबको अधिकतम लाभ हो। तो इसको एक बार थ्योरी में देख लीजिए। जब कृषकों का एक समूह अपने कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए अपनी मर्जी से एक सहकारी संस्था बना के कृषि कार्य करता है तो इसे सहकारी कृषि कहते हैं। इसमें आपका फार्म तो व्यक्तिगत ही रहेगा, लेकिन जो कृषि है उसका रूप सहकारी हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपके फार्म में सब लोग आ जाएंगे मिलके खेती करेंगे, नहीं, काम अपना अपना करेंगे, लेकिन सब एक साथ मिलके उसको बेचने वगैरह का प्रबंध करेंगे। सहकारी संस्था कृषकों को सभी तरीके से सहायता देती है। अब चाहे आपको खेती की कोई चीज चाहिए, बीज चाहिए, सभी चीजों में सहकारी संस्था आपको सहायता देगी। सहकारी आंदोलन लगभग 100 साल पहले शुरू हुआ था और पश्चिमी यूरोप में डेनमार्क है, नीदरलैंड है, बेल्जियम है, स्वीडन है, इटली है, इन सभी जगहों पे सफलतापूर्वक चला। डेनमार्क में इसको सबसे ज़्यादा सफलता मिली थी और हर जो कृषक है वो डेनमार्क में सहकारी संगठन का सदस्य है। डेनमार्क में यह आंदोलन सबसे ज़्यादा सफल रहा।
अब देखिए बात आ जाती है सामूहिक कृषि की। सामूहिक कृषि थोड़ा सा अलग हो जाता है। ये सहकारी से कैसे अलग है? यहाँ एक ही जो खेत है उसमें बहुत सारे कृषक मिलके काम करते हैं। तो जहाँ सोवियत संघ, जहाँ पे मार्क्सिस्ट टाइप ऑफ गवर्नमेंट था, वहाँ पर क्या था कि सारी चीजें सरकार की हैं, तो आप सब किसान मिल करके काम करिए और जो मिलेगा वो सभी किसानों को दिया जाएगा। तो ये आपकी सामूहिक कृषि हो गई। अब देखिए हम लोगों ने दो तरह की चीजें समझ ली। एक तो हम लोगों ने जो वनों से खाद्यान्न इकट्ठा करना है, पशुपालन है, फिर अलग-अलग तरह की कृषि है, इन सभी चीजों को देख लिया। अब हम लोग खनन की बात करेंगे। जो माइनिंग है ये भी प्राथमिक गतिविधि है, तो इसको अब हम लोग पूरा तो नहीं देख सकते, इतने सारे खनिज हैं, सबका अलग-अलग तरह से खनन होता है, थोड़ा बहुत इसका हम लोग ओवरव्यू लेके क्लास को खत्म करेंगे। मानव विकास के इतिहास में खनिजों की खोज आ, कई अवस्थाओं में देखी जा सकती है, जैसे ताम्र युग, कांस्य युग, लौह युग। प्राचीन काल में खनिजों का उपयोग औजार बनाने, बर्तन बनाने, हथियार बनाने तक सीमित था, लेकिन औद्योगिक क्रांति के बाद अब जो आ, जितने भी हमारे खनिज हैं, चाहे यूरेनियम हो या अन्य खनिज हो, इन सभी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने लगा है। तो जो आ, खनन कार्य है, इसमें आपको लाभ होगा या नहीं, ये दो चीज़ों पे निर्भर करता है। एक तो भौतिक कारक, जैसे कि किस तरह के खनिज आपके पास हैं, कितना बड़ा क्षेत्र खनिज का उपलब्ध है, किस क्वालिटी का खनिज है, इस पे डिपेंड करता है कि खनिजों को ज़मीन से निकालने में लाभ होगा या नहीं। मान लीजिए ऐसी जगह पे खनिज है जहां पर निकालने का बहुत ज़्यादा खर्चा है, तो उसे निकालने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जितने का बिकेगा नहीं उससे ज़्यादा पैसा लग जाएगा। दूसरा है आर्थिक कारक, जो खनिज आपके देश में है उसकी मांग कितनी है, उसको लेकर के आपके देश में तकनीकी ज्ञान कितना है, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, जैसे पेट्रोलियम है किसी देश में तो वो निकाल भी पाएगा या नहीं निकाल पाएगा, इस पे भी डिपेंड करता है कि आपको खनन से लाभ होगा आपके देश को या नहीं। अच्छा देखिए, वर्तमान समय में क्या है कि जो बहुत से देश हैं उन्होंने खनन गतिविधि को छोड़ दिया है, क्योंकि उनके यहाँ श्रम यानी कि जो लेबर कॉस्ट है बहुत ज़्यादा है। तो आज जो हमारे विकासशील देश हैं उनमें खनन कार्य ज़्यादा हो रहा है, जैसे कि अफ्रीका के कई देश, दक्षिण अफ्रीका के कुछ देश हैं और एशिया के कई सारे देश हैं जिनका 50% तक जो टोटल जीडीपी का 50% तक है, या कहना चाहिए जो टोटल उनकी इनकम का 50% तक है, वो खनन से ही आ रहा है। यानी अभी भी बहुत से देश हैं खासकर विकासशील, जो माइनिंग से अपने देश की अर्थव्यवस्था को चला रहे हैं। अब और भी जैसा कि मैंने कहा बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, लेकिन सभी को कवर करना यहाँ पे व्यवहारिक नहीं होगा। एक ओवरव्यू देख लिया और यहाँ पर हम लोगों ने आज जो भी अर्थव्यवस्था में प्राथमिक गतिविधियां होती हैं उन सभी को कवर कर लिया। अब अगली क्लास में हम लोग अगले चैप्टर के साथ फिर से अपने डिस्कशन को कैरी ऑन करेंगे।